नमस्कार दोस्तों, मैं सुशील आप सभी को SKstudytimes में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक्स general science यानी कि सामान्य विज्ञान के चालीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। दोस्तों ये उन्नीसवां चैप्टर है और ये जीव विज्ञान का चैप्टर है। तो दोस्तों ये जो जो भी प्रश्न होगा ये सारे repeated प्रश्न होगा जो कि एग्जाम्स में पूछी जा चुकी है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिए और इस वीडियो से लाभ लीजिए। आप यहाँ देख सकते हैं ये उन्नीस नंबर है, तो उन्नीसवां चैप्टर और इससे पहले अठारह चैप्टर बना दिया गया है, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। हो सके तो वहां से जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों चलते हैं हम लोग वीडियो की ओर। और एक और रिक्वेस्ट आपसे है दोस्तों, अगर अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही घंटी के चिन्ह को भी प्रेस कर लीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए दोस्तों चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक की ओर। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक की। तो क्वेश्चन नंबर एक आपका क्या कहता है कि प्रोटीन का संश्लेषण होता है। जी हाँ दोस्तों, प्रोटीन का जो संश्लेषण होता है वह कहाँ होता है? गोल्जी काय में होता है, राइबोसोम पर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है या सेंट्रोसोम में होता है। दोस्तों यहाँ से ये जान लीजिए प्रोटीन का जो संश्लेषण होता है वह राइबोसोम पर होता है। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चन नंबर दो की। तो क्वेश्चन नंबर दो आपका कहता है कि माइटोकॉन्ड्रिया का संबंध है किससे है दोस्तों? उत्सर्जन से, परासरण से, पाचन रस से या श्वसन से। तो माइटोकॉन्ड्रिया का जो संबंध है वह श्वसन क्रिया से संबंधित है। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चंस की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीन की। तो क्वेश्चन नंबर तीन में हम लोग देखते हैं कोशिका के अंदर ऊर्जा का निर्माण। जी हाँ दोस्तों, कोशिका के अंदर ऊर्जा का जो निर्माण होता है वह किसके द्वारा होता है? तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों माइटोकॉन्ड्रिया के माध्यम से ही कोशिका के अंदर ऊर्जा का निर्माण होता है। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर चार की कहता है पादप कोशिका में डी एन ए होता है। जी दोस्तों, पादप कोशिका में जो डी एन ए होती है वह किस में होती है? हरित लवक में होती है, माइटोकॉन्ड्रिया में होती है, केंद्रक में या सभी में होती है। तो पादप कोशिका में जो डी एन ए पाई जाती है दोस्तों, डी एन ए वह हरित लवक में भी पाई जाती है, माइटोकॉन्ड्रिया में पाई जाती है और केंद्रक में भी, यानी कि इसका आंसर जो है डी के साथ चला जाएगा, सभी में डी एन ए पाई जाती है। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर पाँच की। तो क्वेश्चन नंबर पाँच आपका क्या कहता है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर पाँच आपका कहता है कि मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? जी हाँ दोस्तों, मानव शरीर के कौन से अंग में लसिका कोशिकाएं बनती है? तो वह जो अंग है दोस्तों वह है दीर्घ अस्थि। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर छः की। तो क्वेश्चन नंबर छः आपका क्या कहता है? कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया? जी हाँ दोस्तों, कोशिका सिद्धांत का जो प्रतिपादन है वह किसने किया? तो डार्विन और वेलेस ने, मेंडल और मॉर्गन ने, स्लाइडेन और स्वान ने या ठीक है, तो कोशिका सिद्धांत का जो प्रतिपादन किया था दोस्तों वह क्या था? स्लाइडेन और स्वान ने। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सेवन की, तो क्वेश्चन नंबर सेवन आपका क्या कहता है दोस्तों? अर्धसूत्री विभाजन पाया जाता है। जी दोस्तों, अर्धसूत्री विभाजन जो होता है वह पाया जाता है किसमें? पत्ती में, तने में, मूलाग्र में या तरुण पुष्पकलिकाई में। तो अर्धसूत्री विभाजन जो होता है इस ऑप्शंस के अनुसार आपका आंसर डी के साथ चला जाएगा, तरुण पुष्पकलिकाएं में। ठीक है दोस्तों, अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर एट की, तो क्वेश्चन नंबर एट कहता है कि ए टी पी का निर्माण कहाँ होता है। जी हाँ दोस्तों, ए टी पी का जो निर्माण होता है वह कहाँ होता है? तो यहाँ से यह जान लीजिए कि ए टी पी का निर्माण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। अगली क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन की, तो क्वेश्चन नंबर नाइन आपका कहता है कि किस दूध में लैक्टोज शक्कर का प्रतिशत अधिक होता है, यानी कि गाय के दूध में, स्त्री के दूध में, बकरी के दूध में या सभी में। तो लैक्टोज शक्कर की जो प्रतिशत अधिकतम मात्रा में होती है वह जो होती है सभी में पाई जाती है, गाय के दूध में भी, बकरी के दूध में भी और स्त्री के दूध में भी होती है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों अगली क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर दस की। तो क्वेश्चन नंबर दस कहता है कि हाइड्रोफोबिया रोग होता है। जी दोस्तों, हाइड्रोफोबिया रोग जो होता है वह किसके द्वारा फैलता है, किसके द्वारा होता है? जीवाणु द्वारा, कवक द्वारा, प्रोटोजोआ द्वारा, विषाणु द्वारा। तो यहाँ से ये जान लीजिए दोस्तों, यह जो है हाइड्रोफोबिया रोग वह विषाणु के द्वारा ही फैलता है। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह की, तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपका क्या कहता है कि सबसे ज़्यादा दिन तक जीवित रखने वाली पक्षी, सॉरी सबसे ज़्यादा दिन तक जीवित रहने वाले जो पक्षी हैं दोस्तों वह कौन सा है? बत्तख, डोडो, मोर, ऑस्ट्रिच। तो सबसे ज़्यादा दिन रहने वाले जो पक्षी है जीवित वह है सी के साथ आंसर चला जाएगा। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर बारह की, कहता है चमगादड़ किस वर्ग का प्राणी है? जी हाँ दोस्तों, चमगादड़ जो है वह किस वर्ग का प्राणी है? तो यहाँ से ये जान लीजिए कि चमगादड़ जो है दोस्तों वह आपका मैमेलिया वर्ग का ही प्राणी पाई जाती है। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर तेरह की, तो क्वेश्चन नंबर तेरह में आप लोग देख सकते हैं यहाँ से एथलीट फूड बीमारी होती है। जी हाँ दोस्तों, एथलीट फूड जो बीमारी होती है यह किसके कारण होती है? जीवाणुओं से, फफूंद से, मूत्रकृमि से या प्रोटोजोआ से। तो इसका जो आंसर हो जाएगा मित्रों वह चला जाएगा फफूंद से जो होता है एथलीट फूड बीमारी होती है। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर चौदह की, तो क्वेश्चन नंबर चौदह आपका कहता है कि लीची में खाए जाने वाला भाग जो होता है दोस्तों वह कौन सा होता है? एरिल होता है, एपिकार्प होता है या मीजोकार्प होता है या एंडोकार्प होता है। तो यहाँ से यह जान लीजिए कि लीची के जो भाग हम लोग खाते हैं वह भाग जो है एरिल होता है। ठीक है, अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह की, कहता है लैंगरहैंस के उन द्वीप पाए जाते हैं। लैंगरहैंस के उन द्वीप पाए जाते हैं किसमें? प्लीहा में, यकृत में, पिट्यूटरी ग्रंथि में या पैनक्रियाज में।
पैक्रियाज में। ठीक है, तो इसका जो आंसर दोस्तों चला जाएगा बी के साथ आंसर आपका चला जाएगा। अगली क्वेश्चंस की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर सोलह की, तो क्वेश्चन नंबर सोलह आपका क्या कहता है दोस्तों, यह कहता है कि रुधिर परिसंचरण तंत्र की खोज करने वाला प्रथम वैज्ञानिक जो थे वो कौन थे? तो ऑप्शंस आपका दिया है William Harvey, Robert Hooke, Brown, Andreas Vesalius. तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वह चला जाएगा विलियम हार्वे के द्वारा ही रुधिर परिसंचरण तंत्र का खोज किया गया था और ये प्रथम वैज्ञानिक थे। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्रह की, तो क्वेश्चन नंबर सत्रह आपका कहता है कि विषाणु की खोज की थी। जी हाँ दोस्तों, विषाणु की जो खोज की थी वह किसने किया था? तो विषाणु की खोज आप यहाँ से यह जान लीजिए कि इवानोव्स्की ने जो है विषाणु की खोज की थी। अगले क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की, कहते हैं कुत्ते के काटने पर वायरस के द्वारा जो रोग उत्पन्न होता है वह कहलाता है। जी हाँ दोस्तों, कुत्ते के काटने पर वायरस के द्वारा जो रोग उत्पन्न होता है वह कौन सा रोग कहलाता है? तो वह जो रोग है मित्रों वह आपको हाइड्रोफोबिया कहलाता है। अगली क्वेश्चन की बात करते हैं तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस की, तो क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका क्या कहता है, क्वेश्चन नंबर उन्नीस आपका कहता है कि जीवाणु की खोज सर्वप्रथम की थी, यानी कि जीवाणु की जो खोज किया था वह सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका जो आंसर हो जाएगा मित्रों वह हो जाएगा ल्यूवेन हॉक ने जो है जीवाणु की खोज सबसे पहले किया था। अगली क्वेश्चंस की बात करते हैं बीस की, कहता है शकरकंद में भोजन संग्रहित होता है। जी हाँ मित्रों, शकरकंद में भोजन जो होता है संग्रहित संग्रहित होता है किसके द्वारा? स्तंभ में, पत्तियों में, जड़ों में। ठीक है, तो बीस का जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वह चला जाएगा स्तंभ के कारण ही भोजन संग्रहित हो पाती है। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस की, तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस आपका क्या कहता है कि हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, हल्दी जो हम लोग यूज करते हैं मसाले के रूप में, उसका जो खाने योग्य हिस्सा होता है वह कौन सा होता है? तो वह जो हिस्सा है दोस्तों वह है प्रकंद। ठीक है, प्रकंद भाग को हम लोग खाते हैं। अगली क्वेश्चन आपकी बाईस नंबर की बात करते हैं, कहते हैं लिम्फोसाइट्स रक्षा करती है। जी हाँ दोस्तों, लिम्फोसाइट्स जो पदार्थ होता है हमारे शरीर के अंदर वह रक्षा करती है किससे? तो वह जो है दोस्तों रोगाणुओं से रक्षा करती है हम लोगों को। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर तेईस की, तो क्वेश्चन नंबर तेईस आपका क्या कहता है कि आपातकालीन ग्रंथि है। जी हाँ दोस्तों, आपातकालीन जो ग्रंथि होती है वह कौन सी कहलाती है? तो थाइमस, थायराइड्स, अग्नाशय या एड्रिनल। तो आपातकालीन आपकी जो ग्रंथि है वो एड्रिनल ग्रंथि ही कहलाती है, इसे लड़ो उड़ो ग्रंथि भी कहते हैं। ठीक है, अगली क्वेश्चन की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौबीस की, तो क्वेश्चन नंबर चौबीस आपका क्या कहता है कि पेलाग्रा रोग किस पोषक पदार्थ की लगातार कमी से होता है? जी हाँ दोस्तों, पेलाग्रा रोग किस पोषक पदार्थ की लगातार कमी से होता है? तो वह जो पदार्थ है दोस्तों वह हो गया नियासिन। क्या हो गया? नियासिन।
अगली क्वेश्चंस को आप देख सकते हैं अपने स्क्रीन पे, क्वेश्चन नंबर पच्चीस को। क्वेश्चन नंबर पच्चीस आपका क्या कहता है कि मानव शरीर में मास्टर ग्रंथि कहलाती है। जी हाँ दोस्तों, मानव शरीर में जो मास्टर ग्रंथि होती है वह कौन सी ग्रंथि कहलाती है? तो वह आपका पिट्यूटरी ग्रंथि कहलाती है। इसे मास्टर ग्रंथि या मटर के दाने के समान ग्रंथि पाई जाती है हमारे मस्तिष्क में। ठीक है, अगली क्वेश्चंस की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर छब्बीस की, कहता है रक्त कब्रगाह किसे कहा जाता है? रक्त कब्रगाह जो है किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसका जो आंसर हो जाएगा प्लीहा, यकृत, लाल अस्थि मज्जा और फेफड़ा। तो इसमें जो इसका आंसर चला जाएगा आपको प्लीहा कहलाएगा रक्त कब्रगाह। ठीक है, अगली क्वेश्चंस की बात करते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की। तो क्वेश्चन नंबर सत्ताईस आपका कहता है कि कौन सा खनिज लवण शरीर में बहुयात मात्रा में पाया जाता है, यानी कि कौन से ऐसे खनिज लवण है जो हमारे शरीर में ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है, लोहा, कैल्शियम, सोडियम या फास्फोरस। तो इसका जो आंसर हो जाएगा दोस्तों कैल्शियम जो है हमारे शरीर में बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस की, कहता है लड़का पैदा होगा जब, यानी कि लड़का होने की संभावना कब होती है? जब एक्स वाई गुणसूत्र हो, वाई वाई गुणसूत्र हो, एक्स वाई गुणसूत्र हो, ठीक है, या एक्स एक्स वाई वाई गुणसूत्र हो। तो इसका जो आंसर चला जाएगा दोस्तों वह आपका चला जाएगा किसके साथ? सी के साथ चला जाएगा, जब एक्स वाई गुणसूत्र पाई जाती हो। तो यहाँ पे कुछ मिसप्रिंट हुआ है, ठीक है, चलिए एक्स वाई जब रहेगा तो लड़का पैदा होता है। चलिए दोस्तों अगली क्वेश्चंस की बात करते हैं, कहता है स्तनधारियों में मुख्य उत्सर्जी पदार्थ होता है। जी हाँ दोस्तों, स्तनधारी जो पशु पक्षी होते हैं उसमें मुख्य उत्सर्जी पदार्थ होता है, तो वह क्या होता है? उड़िया, यूरिक अम्ल, अमोनिया या एमिनो अम्ल। तो दोस्तों यहाँ से जो हो जाएगा आपका आंसर उड़िया जो होता है स्तनधारियों में मुख्य रूप से उत्सर्जी पदार्थ होता है। अगले क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर तीस की, तो क्वेश्चन नंबर तीस आपका क्या कहता है दोस्तों? क्वेश्चन नंबर तीस देखेंगे कि श्वसन दर सबसे कम होती है। जी हाँ दोस्तों, श्वसन दर जो होती है सबसे कम होती है, कब होती है? भोजन करते समय, निंद्रा के खराटे भरते समय, दौड़ते समय या टेनिस खेलते समय। तो श्वसन दर जो होगी दोस्तों वह बहुत ही कम होगी जब हम नींद में सो रहे होंगे, निंद्रा के खराटे भरते समय। ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही होगी तो लाइक जरूर कर लीजिएगा और साथ ही हो सके तो अपने दोस्तों के बीच शेयर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों चलते हैं हम लोग आगे क्वेश्चंस की ओर। तो क्वेश्चंस आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है दोस्तों इकतीस नंबर, कहता है न्यूक्लियस की खोज किसने की थी? जी हाँ दोस्तों, न्यूक्लियस की जो खोज की थी वह कौन किए थे? तो दोस्तों यहाँ से ये जान लीजिए न्यूक्लियस की खोज जो था रॉबर्ट ब्राउन ने किए थे। ठीक है दोस्तों, अगली क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर बत्तीस की, कहता है अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि फॉर्म संस्थान कहाँ स्थित है? अंतर्राष्ट्रीय जैविक कृषि फॉर्म संस्थान कहाँ स्थित है? तो ये जो संस्थान स्थित है दोस्तों ये आपका लंदन में स्थित है। ठीक है, इसका आंसर जो हो जाएगा क्या हो जाएगा? लंदन में स्थित है।
अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर तैंतीस की कहता है भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? जी हाँ दोस्तों, भारत का केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह जो स्थित है दोस्तों लखनऊ में स्थित है। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस की, तो क्वेश्चन नंबर चौंतीस कहता है कि फेफड़े में रक्त पहुंचाने वाला अंग है। फेफड़े में जिस अंग के द्वारा रक्त पहुंचाया जाता है वह अंग कौन सा है? बायां अलिंद, दायां अलिंद, बायां निलय या धमनी। तो यहाँ से उसका आंसर जान लीजिए दोस्तों, ये हो जाएगा आपका दायां आलिंद के द्वारा ही फेफड़ों में रक्त पहुंचाने का काम होता है। अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस की, तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस आपका क्या कहता है? क्वेश्चन नंबर पैंतीस कहता है कि रक्त का कौन सा कण रक्त का कौन सा कण जीवाणु से रक्षा करता है? तो दोस्तों यहाँ से ये जान लीजिए कि रक्त का जो श्वेत रक्त कण होता है वह जीवाणुओं से रक्षा करता है। ठीक है, अगली क्वेश्चन की बात करें दोस्तों क्वेश्चन नंबर छत्तीस की कहता है वायुमंडल में भारी गैस कौन सा है? जी हाँ दोस्तों, वायुमंडल में जो भारी सबसे ज़्यादा मात्रा में है गैस वह कौन सा है? जलवाष्प, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन या कार्बन डाइऑक्साइड। तो वायुमंडल में सबसे भारी जो गैस है वह है कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है मित्रों, आगे क्वेश्चंस की बात करें तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस की, तो क्वेश्चन नंबर सैंतीस आपका क्या कहता है कि मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है। जी हाँ दोस्तों, मनुष्य के शरीर में जो सबसे छोटी अंतःस्रावी ग्रंथि है वह आपका कौन सा है? तो वह है पीयूष ग्रंथि। ठीक है मित्रों, अगली क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन नंबर अड़तीस की कहता है स्वस्थ मनुष्य के शरीर में का तापमान जो होता है कितना होता है? तो स्वस्थ मनुष्य के शरीर का जो तापमान होता है वह मित्रों होता है आपका अंठानवे पॉइंट छः डिग्री फ़ारेनहाइट में और सैंतीस डिग्री सेल्सियस में होता है शरीर का तापमान। और कमरे का तापमान सत्ताईस डिग्री सेल्सियस होता है, इसलिए आप कंफ्यूज उसमें नहीं होना है आपको। ठीक है, और अगले और लास्ट क्वेश्चन की बात करते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस की, कहता है मानव शरीर को कितने निको निकोटिक ठीक है निकोटिनिक अम्ल की प्रतिदिन आवश्यकता होती है? मानव शरीर को कितने निकोटिनिक अम्ल की प्रतिदिन आवश्यकता होती है? तो यह जो है दोस्तों आपको लगभग पंद्रह ग्राम अम्ल की आवश्यकता पड़ती है। तो आज के लिए इतना ही था दोस्तों। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो लाइक जरूर कर लीजिएगा और साथ ही सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा और साथ ही घंटी के चिन्ह को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई जोश, नई एनर्जी, नई मॉर्निंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखें। धन्यवाद।